हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी Khushboo indori चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज है चिल्ड्रंस डे, तो हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उन सभी के बच्चों को हैप्पी चिल्ड्रंस डे। ईश्वर करे जितने भी चिल्ड्रंस हैं, जो भी मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हैं, उन सभी को सफलता मिले और ऊंचाइयों पर पहुंचे और अपने ड्रीम्स जो है वो पूरे करें, अपने माता-पिता के सपने को पूरा करें, यही शुभकामना है। आप देख रहे होंगे कि बच्चे जो हैं सारे आ चुके हैं। ईश्वर की कृपा से कुछ बच्चे बढ़ गए हैं दोस्तों। अभी तो बस दो ही आते थे, लेकिन फिर तीन हुए, फिर चार हुए। तो फिर मैं पढ़ा रही हूँ बच्चों को। आज थोड़ा सा बुक रीडिंग कराऊंगी और ड्राइंग कराऊंगी, उसके बाद फिर गेम्स कराऊंगी। आज मैंने बच्चों से ऐसा वादा किया है कि हम लोग ज़्यादा पढ़ाई नहीं करेंगे, आज आपका दिन है तो आप लोग ढेर सारी मस्ती करना और आपके साथ मैं भी खूब सारी मस्ती करूंगी। तो मैं क्या कर रही हूँ कि मैं जो है एच डब्ल्यू दे रही हूँ सभी बच्चों को। उसके बाद थोड़ी सी बुक रीडिंग होगी सभी बच्चों से बारी बारी। यहाँ पर आप देख रहे होंगे हमारे एक स्टूडेंट ने बहुत ही अच्छी ड्राइंग करी है आज चिल्ड्रंस डे के शुभ अवसर पर, और कुछ बच्चों ने कुछ अलग सा भी ड्रॉ करा है, कलर करा है, जो कि बहुत ही अच्छा है। मुझे तो सभी की ड्राइंग बहुत ही अच्छी लग रही है और हमारी वानी जो है अभी कर ही रही हैं, उनका भी चल ही रहा है। तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि गेम्स करेंगे। आप देख रहे होंगे ये प्रोग्रेस हो रही है। इन सबको देख के अपने बचपन की याद आ जाती है। इसमें कुछ गेम्स तो ऐसे हैं कि हम लोगों ने खूब खेले हैं, खूब इंजॉय किया है। तो बारी बारी से सबको हमने प्रोग्रेस कराई है। हमारी बड़ी सी छत है तो हमने इसका यूटिलाइज़ किया है। बच्चों को जो है हार्म भी नहीं होगा, कुछ नुकसान भी नहीं होगा और हम जो है खेल भी लेंगे अच्छे से। वैसे तो मेरे मन में बहुत ही ज़्यादा चीज़ें आ रही थी कि कहीं बच्चों को पिकनिक पे ले जाएं या कुछ ऐसा करें, थोड़ा सा अलग रहे। लेकिन पाँच बजे, साढ़े पाँच बजे की बात, फिर उसके बाद तुरंत अंधेरा हो जाता है दोस्तों। तो ऐसे समय में ले जाना मतलब सही भी नहीं रहेगा। और फिर मैंने किसी के पेरेंट्स से अनुमति भी नहीं लेती, परमिशन भी नहीं लेती, तो फिर हम अचानक से ऐसा कुछ कर भी नहीं सकते थे। नेक्स्ट टाइम कभी ले जाएंगे बच्चों को, ज़रूर ऐसा करेंगे। प्रोग्रेस हो चुकी है। अब मैं क्या कर रही हूँ कि मैं जो है अब आँख मिचौली का गेम्स खिलवा रही हूँ बच्चों को। एक बच्चे की आँख पर पट्टी बांधूंगी और उसको फिर दूसरे को छूने को बोलूँगी। जितना बच्चे एंजॉय कर रहे थे उससे कहीं ज़्यादा मुझे मज़ा आ रहा था। आज का बच्चों का दिन रहता है तो वो खेल लेते हैं। वैसे तो बच्चे रोज़ ही पढ़ाई करते हैं और खेलते भी हैं, लेकिन आज का दिन कुछ स्पेशल रहता है। चिल्ड्रंस डे है, बच्चे खुद ही बोलने लगते हैं मैडम आज चिल्ड्रंस डे है, चाहे स्कूल के हो चाहे कोचिंग के हो, बच्चों को आजकल सभी चीज़ों की जानकारी रहती है, तो वो खुद भी बोल देते हैं मैडम आज गेम्स करवाइएगा, मैडम आज पढ़ाई मत करवाइए। तो मैंने भी कहा अच्छा ठीक है, और मैं कुछ कुछ सामान बच्चों के लिए खाने पीने का स्कूल से ही लेके आ गई थी, तो उनको मैं डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगी, तो वो लोग खा लेंगे और उन्हें अच्छा लगेगा, एंजॉय करेंगे। वैसे तो बच्चे आप देख ही रहे होंगे वीडियो में एंजॉय कर ही रहे हैं। I hope आपने भी बचपन में इनसे, इनमें से कुछ ना कुछ गेम्स तो खेले ही होंगे।
साथियों, वन बाय वन मैं क्या कर रही हूँ कि गेम जो है चेंज करवाती जा रही हूँ। अब क्या है कि अब आँख मिचौली मैंने गेम जो है खिलवा दिया है। अब हम लोगों का क्या है कि अब इन और आउट वाला गेम मैं करवा रही हूँ, जिसमें एक बड़ा सा सर्कल बना दिया है और अंदर इन लिख दिया है और बाहर आउट लिख दिया है। मैं गाना गाते जा रही हूँ और बोलती जा रही हूँ इन तो बच्चे अंदर हो जाते हैं और मैं बोलती हूँ आउट तो बच्चे बाहर हो जाते हैं। और इसी बीच में बच्चा कोई एक आउट हो जाता है कि वो सुनने में गलती कर देता है या फिर उछलने में, कूदने में गलती कर देता है तो फिर वो आउट हो जाता है। हम लोग को बहुत मज़े आ रहे थे, सारे बच्चे भी खूब एंजॉय कर रहे थे। उन्हें इसमें से कुछ गेम जो है वो नए नए से लग रहे थे। अब क्या है कि बच्चे बहुत देर से खेल रहे हैं, आधा घंटा तो करीब हो ही गया होगा। सभी को दौड़ते भागते प्यास लगने लगी होगी, तो मैं ठंडा ठंडा पानी लेके आई हूँ, सभी को एक एक से पानी पिला रही हूँ। बच्चे इसमें भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं कि सभी को बारी बारी से एक एक से पिलाया जा रहा है। साथियों, मैं तो मेरे कोचिंग के बच्चों को मेरे बच्चों की तरह ही स्नेह प्यार करती हूँ और जहाँ डांट की बात आती है तो वहाँ डांटती भी हूँ, लेकिन मोस्टली मैं कभी ऐसा कुछ करती नहीं हूँ कि बच्चे जो है थोड़े व्यथित हो जाएं, परेशान हो जाएं। मैं बस थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो जाती हूँ, बाकी बच्चे खुद से ही करते हैं। अब हम क्या कर रहे हैं कि अब हम लेमन रेस कर रहे हैं, जिसमें दोनों बच्चों को मुंह में मैंने चम्मच दी है, उसके ऊपर एक एक लेमन रखा है। लेमन हालांकि सूखा हुआ है लेकिन चल जाएगा काम। तो जो आगे आएगा वो जीत जाएगा और जो पीछे रह जाएगा और जिसका नींबू जो है गिर जाएगा तो वो हार जाएगा, स्वाभाविक है। तो यही सब हो रहा है, जिसमें हमारे अनुज जो हैं वो जीत रहे हैं, आगे निकल गए हैं, लक्ष्य पीछे रह गए हैं और पीछे रहने के बाद भी वो रोने भी लगे थे। दोस्तों, बच्चों में ये भी चीज़ें रहती हैं कि जो हार जाते हैं वो रोने भी लगते हैं। अब ये तीन टांग की दौड़ करवाई जा रही है, जिसमें बच्चों के पैर बांध दिए जाते हैं।
आप देख भी रहे होंगे बच्चे मज़े कर रहे हैं, मज़ा आ रहा है। अब मैंने ये चॉकलेट्स और चिप्स बच्चों को बांट दी है। इस तरीके से हमारा ये children's day celebrate किया गया, जिसमें टीचर्स ने और बच्चों ने भी खूब एंजॉय किया। अच्छा लगा मुझे तो। और ये नेक्स्ट वीडियो मेरी है दाल की कचौरी की। मैंने सोचा आपके साथ ये रेसिपी शेयर की जाए। तो मैं बना रही हूँ दाल की कचौरी। उड़द की दाल मैंने धुल ली है, साफ़ कर ली है और उसको मैं पीसूँगी, जिसमें अदरक और जीरा, सौंफ, बड़ी वाली जो सौंफ होती है वो भी इसमें ऐड करी है, कुछ लाल मिर्ची और थोड़ी सी इसमें कलौंजी और हींग, ये सारी चीज़ें मैं मिक्सर में डाल के मैंने इसे पेस्ट बना लिया है उसका और कढ़ाई में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लिया है। अब जो वो पेस्ट था वो इसमें मैंने डाल दिया है, इसको अच्छे से भूनेंगे और अच्छे से भुन जाएगी तो ये आप देख रहे होंगे भुन गई है। तो फिर मैंने एक अलग परात में थोड़ा सा आटा साना है, आटे में थोड़ा सा नमक डाला हुआ है और ये आप देख रहे होंगे भुन गई है, हमारा आटा भी लग गया है, हरी चटनी भी तैयार है और रायता भी तैयार है, बूंदी का रायता। अभी बूंदी डाली नहीं है, सर्व करते समय इसमें डाल देंगे। तो बूंदी के रायता, हरी चटनी खट्टी खट्टी सी और दाल की कचौरी ये मैं बनाने जा रही हूँ। छोटी सी लोई मैंने आटे की ली है और उसमें थोड़ी सी दाल भर दी है। अच्छी बात क्या है कि ये फटती नहीं है दोस्तों, दाल आप भरेंगे और बेलेंगे और जैसे आलू की कचौरी बनाते हैं तो वो थोड़ी सी कभी कभार, वैसे तो हमारे साथ तो ऐसा होता नहीं है, फट जाती हैं, लेकिन दाल वाली कचौरी एक भी नहीं फटी और बहुत ही अच्छी क्रिस्पी सिकी थी। तो सेम आंच पे अगर आप सेकेंगे तो बहुत ही अच्छी सेकेंगी। तो इस तरीके से मेरा चिल्ड्रंस डे का और दाल की कचौरी का ब्लॉग था। I hope आप सभी को बहुत अच्छा लगा हो। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, जो नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब करें। और ये रात के डिनर की प्लेट आप सभी व्यूवर्स के लिए, तो आइए और एंजॉय करिए। Thank you, bye bye.